आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें गिवन है कि एक बॉल को इनिशियल वेलोसिटी वी नॉट से थ्रो किया है किसी एंगल alpha के ऊपर हॉरिजॉन्टल के साथ। यानी इसको अगर alpha एंगल के ऊपर हॉरिजॉन्टल के साथ वी नॉट वेलोसिटी देके थ्रो किया है तो अब ये स्मूथ वर्टिकल वॉल से टकराती है अपने प्रोजेक्टाइल के अंदर। तो लेट से ये स्मूथ वर्टिकल वॉल है। इस वॉल की भी वेलोसिटी है इनिशियल मीन्स हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है लेफ़्ट हैंड साइड डायरेक्शन में v। अब ये बॉल अपने ट्रेजेक्टरी के अंदर इस वॉल से टकराती है, ये बॉल उसके बाद वापस अपने इनिशियल पॉइंट पर आ जाती है, जहाँ से इसे प्रोजेक्ट किया था। तो सबसे पहले हम ये बोल सकते हैं, हमें वॉल स्मूथ दी हुई है तो वर्टिकल डायरेक्शन के अंदर ग्रेविटी के अलावा कोई और फोर्स कभी भी इस पे बॉल पे एक्ट नहीं करता। तो जो टाइम ऑफ़ फ़्लाइट है, टाइम ऑफ़ फ़्लाइट वो चेंज नहीं होगा। जो टोटल टाइम है फ़्लाइट का वो चेंज नहीं होगा, वो रहेगा two into V naught sine alpha by g. ये टाइम ऑफ़ फ़्लाइट चेंज होगा नहीं। तो अब हमें वो टाइम बताना है जिसके बाद ये बॉल इस वॉल से टकराती है। तो वो कैसे निकालेंगे? लेट सपोज़ टी टाइम लेती है बॉल इस वॉल से टकराने में, तो इसके पास वापस आने के लिए कितना टाइम बचता है? वो बचता है T one minus T. T one क्या है? लेट सपोज़ टी वन है टाइम ऑफ़ फ़्लाइट। तो अगर ये टी टाइम ले रही है बॉल तक, इस वॉल तक पहुँचने में, तो T T one minus T time में वापस आएगी। तो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस जो ये कवर करेगी बॉल, वो सेम होगा टी टाइम में जितना कवर किया है और T one minus T time में जितना कवर किया है। तो पहले ये निकाल लेते हैं कि इसने हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस इनिशियली कितना कवर किया था इस वॉल पे इम्पैक्ट करने से पहले। लेट से वो है एस एक्स, उसकी वैल्यू क्या होगी? इनिशियली हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में वेलोसिटी क्या थी? V naught cos alpha into time है टी। तो यानी ये इनिशियल डिस्टेंस थी जो बॉल ने कवर की। अब इतनी डिस्टेंस इसे T one minus T time में कवर करनी है, लेकिन इसकी वेलोसिटी क्या होगी वापस आते वक्त? इसकी वेलोसिटी चेंज होगी है, वो क्या होगी है? लेट से इस बॉल की वेलोसिटी होगी वी वन. तो अगर हमें गिवन है क्वेश्चन में कि जो बॉल और वॉल का कॉन्टैक्ट है, जो कोलिजन है, वो इलास्टिक है, विच मीन्स जो अप्रोच की स्पीड है वो डिपार्चर की स्पीड के बराबर होगी, कि दोनों एक दूसरे से जिस स्पीड से पास आ रहे थे उसी स्पीड से दूर जाएँगे। तो हम पहले लिखते हैं अप्रोच की स्पीड, वो क्या होगी? V plus V naught cos alpha.
V naught cos alpha वो इक्वल होगी। अब जो वॉल है, वो v speed से जा रही है और बॉल हमने एज्यूम कर ली कि v1 speed से जा रही है तो v1 minus we होगी। तो v1 की वैल्यू क्या होगी? Two v times two v plus v naught cos alpha. तो ये है बॉल की इम्पैक्ट के बाद हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी। तो अब इम्पैक्ट के बाद t one minus t time बच गया तो उसके अंदर बॉल कितना ट्रेवल करेगी? एस एक्स ही ट्रेवल करेगी तो एस एक्स की वैल्यू लिख सकते हैं two v plus v naught cos alpha velocity into time. Time क्या होगा? टी वन यानी two v naught sine alpha by g minus t. और अब ये जो दोनों एस एक्स की वैल्यू है, इनको इक्वेट कर देते हैं। इनको इक्वेट करने से हमारे पास वैल्यू आती है v naught cos alpha into t is equal to two v plus v naught cos alpha into two v naught sine alpha by g minus t. इसको सोल्व करते हैं तो हमारे पास टाइम की वैल्यू आती है v naught sine alpha into v naught cos alpha plus two v upon g times v naught cos alpha plus v. तो ये हमारे पास टाइम की वैल्यू आती है फाइनली, तो यानी हमारा ऑप्शन ए करेक्ट है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।